दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, एक न्यूज बहुत ही तेजी से वायरल हो रहा है कि यूएसए गवर्नमेंट की एक एजेंसी है SEC security and exchange commission, इसने Onpassive के ऊपर केस कर दिया है, कंप्लेन कर दिया है। अब कुछ लोग इसे वायरल करने में भी लग गए हैं एंड कुछ लोग इसके बारे में सफाई देने में भी लगे हैं। अब फाउंडिंग मेंबर समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसे क्या होगा। कुछ लोगों का कहना है कि पांच सालों से तो कुछ हुआ नहीं और जब होने का समय आया तो इस पे केस होना शुरू हो गया, वो भी किसी आम व्यक्ति के द्वारा नहीं बल्कि यूएसए गवर्नमेंट का एक एजेंसी है एसईसी, उसके द्वारा कंप्लेन हुआ है। कुछ लोग इस न्यूज को फेक बता रहे हैं तो वहीं कुछ इसे सही भी ठहरा रहे हैं। दोस्त, जो हकीकत है उससे इनकार नहीं किया जा सकता। यह कोई फेक न्यूज नहीं है बल्कि यह हंड्रेड परसेंट सही न्यूज है, हकीकत है। उस कंप्लेन में बहुत सारी बातें हैं जिसमें मेन मुद्दा है एसईसी द्वारा Onpassive को एक एमएलएम कंपनी मानना, एक पिरामिड स्कीम मानना, इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। अब बहुत सारे फाउंडिंग मेंबर्स इस तरह के न्यूज को सुनकर स्तब्ध रह गए हैं कि अगर Onpassive के साथ कुछ अनहोनी हो गया तो फिर हमारे उम्मीदों का, हमारे सपनों का क्या होगा। वे सोचने लगे हैं कि जहां सिर्फ पंद्रह दिनों के अंदर सब कुछ होने की राह देख रहे थे, वहां इस तरह के न्यूज से काफी परेशान नजर आ रहे हैं, जबकि बहुत सारे लीडर्स इस बारे में सफाई भी दे रहे हैं। एक तो पहले से ही देर होने से फाउंडिंग मेंबर्स काफी परेशान हो रहे थे और उसी बीच कुछ इस तरह के न्यूज का आना उनके परेशानी को और बढ़ा दिया है। दोस्त, परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Onpassive बिल्कुल सही सलामत धरातल पे आएगा, हमारे जिंदगी भी बदलेंगे और हमारे सपने भी पूरे होंगे। इस तरह के होने का अनुमान मिस्टर एस को शायद पहले से ही था, तभी तो वे एमएलएम में यूज होने वाले हर एक चीज को, हर एक शब्द को यहां से हटा दिए थे, हटा रहे थे। मेरे समझ से Onpassive अपना काम करता रहेगा और एसईसी अपना जांच करते रहेगी। Onpassive के लीगल टीम को पता होगा उन्हें कैसे जवाब देना है कि हम कोई एमएलएम या पिरामिड स्कीम नहीं है, बल्कि हम एक pure EI based IT company है। किसी को अपराधी कह देने से ही कोई अपराधी घोषित नहीं हो जाता। बहुत सारी जांच प्रक्रियाएं चलने के बाद अगर वह सही है तो उसे सही करार दिया जाता है और अगर वह गलत है तो उसे गलत करार दिया जाता है। यह दरअसल एसईसी और Onpassive के बीच का मामला है। एसईसी का कंप्लेन है कि आप एक एमएलएम कंपनी है, एक पिरामिड स्कीम है, अपने लोगों को सपने दिखाकर सत्तानवे डॉलर्स करके जमा किए हैं। अब Onpassive को सफाई देना है कि हम कैसे एमएलएम नहीं है, कैसे हम कोई पिरामिड स्कीम नहीं है। यह हमारे लीगल टीम एंड एसईसी के बीच का मामला है। भले जांच चल सकता है बट Onpassive के काम रुकेगा नहीं। Onpassive को जो हमने सत्तानवे डॉलर्स दिए हैं उसके रिफंड मिलने का तो बहुत पहले ही घोषणा कर चुके हैं सीईओ मिस्टर एस। हालांकि यह काम अगर जून में ही हो गया रहता तो बहुत बेहतर होता। दोस्त, इस कंप्लेन में अगर देखा जाए तो कुछ खास नहीं है। एसईसी का कहना है कि Onpassive एमएलएम है और Onpassive को साबित कर देना है कि हम कैसे एमएलएम नहीं है। बाकी मुझे नहीं लगता है कि कोई और दिक्कत आएगा। दोस्त, जब भी कोई बड़ी मंजिल को हासिल करना चाहता है तो बहुत सारी बाधाएं भी आती हैं उनके सफलता के राहों में, लेकिन विनर कभी घबराते नहीं, अचीवर कभी घबराते नहीं और अंततः वे अपनी मंजिल को पा ही लेते हैं, अपने गोल को अचीव कर ही लेते हैं। इस केस के बाद आज खुद हमारे सीईओ हमसे रूबरू हुए थे, उन्होंने हर एक जरूरी बात को रखा है हमारे सामने। हमारे सीईओ को इतना अधिक कॉन्फिडेंस है अपने आप पर एंड Onpassive पर कि उनका कहना है कि एक भगवान को छोड़कर और कोई नहीं है दूसरा जो Onpassive को दुनिया में आने से रोक सके। उन्होंने कहा है कि हमारे लीगल टीम के पास वो सारे प्रूफ हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो काफी होगा यह साबित करने के लिए कि हम एक रियल, एक लीगल, एक ऑथेंटिक EI based IT company है। दोस्त, सीईओ की बातों से यह साफ झलक रहा है कि इस केस से Onpassive को कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि Onpassive एक लीगल कंपनी है। इसके बिना जांच पड़ताल हुए दुबई जैसे जगह पे इतने बड़े लेवल पे मार्केटिंग एंड एडवर्टीजमेंट करने का वहां के गवर्नमेंट द्वारा कदापि अप्रूवल नहीं मिला होता। दोस्त, किसी भी तरह के निगेटिव बातों में नहीं आना है, हमें हमारे Onpassive एंड मैनेजमेंट के सपोर्ट में जी जान से खड़े रहना है, किसी के भी गलत बहकावे में नहीं आना है। हाँ, कुछ नेगेटिव सोचने या बोलने वालों को थोड़ा बल जरूर मिला होगा इस केस के होने से, लेकिन ऐसे लोग बहुत ही जल्दी औंधे मुंह गिरेंगे, क्योंकि Onpassive और अधिक मजबूती के साथ आएगा मार्केट में। रही बात और देर होने की, तो दोस्त मुझे नहीं लगता है कि इससे Onpassive के किसी भी काम पे असर पड़ेगा। जांच की प्रक्रिया चल सकती है, लेकिन इससे काम नहीं रुकने वाला Onpassive का। घबराना बिल्कुल भी नहीं है। Onpassive जिंदाबाद था, Onpassive जिंदाबाद है और Onpassive जिंदाबाद रहेगा। कल मिलते हैं पूरे विस्तार के साथ। उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।